जय हिंद साथियों, अंत्योदय सिविल सर्विस एकेडमी में आपका स्वागत है। आज का हमारा वीडियो थ्री मार्कर स्पेशल सीरीज़ का होने वाला है। साथ ही यह मार्क्स आप हमेशा अपने जहन में बनाए रखें, क्योंकि यही मार्क्स आपका मुख्य परीक्षा में सिलेक्शन निर्धारित करेंगे। साथ ही जो लोग अभी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के वीडियो में हम 15 हिस्ट्री के थ्री मार्कर क्वेश्चन कवर करने जा रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो होने वाला है। चलिए पहले क्वेश्चन से हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है अमृतसर की संधि। हमने संधि के लिए आपको एक फॉर्मेट बता रखा है कि संधि कब हुई, किसके मध्य हुई तथा इसके क्या प्रावधान थे। इस तरह तो आप लिखेंगे ही, साथ ही यदि कोई महत्वपूर्ण बिंदु आपको लगता है तो आप वह भी लिख सकते हैं। कब हुई? 1809 में यह संधि हुई। किसके मध्य? तो रणजीत सिंह व चार्ल्स मेटकॉफ के मध्य हुई। प्रावधान क्या थे? पहला प्रावधान था रणजीत सिंह का पूर्वी विस्तार सतलुज नदी तक निर्धारित किया गया, साथ ही उत्तर में उसे राज्य विस्तार की छूट प्रदान की गई। सेकंड क्वेश्चन था इलाहाबाद की फर्स्ट संधि। इलाहाबाद की दो संधियां हुई। फर्स्ट संधि 12 अगस्त 1765 को हुई। किसके मध्य हुई? तो शाह आलम द्वितीय। आप कनेक्ट कर सकते हैं कि पहली संधि द्वितीय के साथ हुई, अर्थात शाह आलम द्वितीय व रॉबर्ट क्लाइव के मध्य यह संधि हुई। प्रावधान हम इसके देखेंगे। पहला प्रावधान बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी कंपनी को प्राप्त हुई, अर्थात इन राज्यों में अब कंपनी टैक्स वसूल सकती थी। सेकंड प्रावधान था मुगल बादशाह को 26 लाख वार्षिक पेंशन दी गई। थर्ड प्रावधान है अवध के नवाब से इलाहाबाद व कड़ा का क्षेत्र छीनकर मुगल बादशाह को दिया गया, अर्थात अवध के जो नवाब थे शाह शुजाउद्दौला, उनसे इलाहाबाद व कड़ा का क्षेत्र छीन लिया जाएगा और मुगल बादशाह अर्थात शाह आलम द्वितीय को दिया जाएगा। थर्ड क्वेश्चन हमारा था इलाहाबाद की सेकंड संधि, यह कब हुई? तो पहली हुई थी 12 अगस्त को, तो यह हुई थी 16 अगस्त 1765 को। किसके मध्य हुई? तो यह संधि अवध के नवाब शुजाउद्दौला व रॉबर्ट क्लाइव के मध्य हुई। प्रावधान हम इसके देखेंगे। पहला प्रावधान था कंपनी को नवाब कंपनी को 50 लाख रुपए युद्ध हर्जाना देगा। नवाब कौन? अर्थात शुजाउद्दौला। सेकंड प्रावधान था जो वहां हमने इलाहाबाद व कड़ा का क्षेत्र मुगल बादशाह को दिया था, वो किससे लिया जाएगा? शुजाउद्दौला से लेकर मुगल बादशाह को हम देंगे। फोर्थ हमारा क्वेश्चन है धन बहिर्गमन सिद्धांत। प्रतिपादन किसने किया इसका? दादा भाई नौरोजी द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया। कब प्रतिपादित किया? तो 2 मई अठारह सौ सड़सठ को। कहाँ, मतलब किस जगह या किस लेख में इन्होंने प्रतिपादित किया इसे? अपनी पुस्तक the poverty and un British rule in India के एक लेख था इनका, इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया। इस लेख में इन्होंने धन के बहिर्गमन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। फोर्थ हमने बिंदु यहाँ लिया है, नौरोजी ने इसे अनिष्टों का अनिष्ट भी कहा। धन के बहिर्गमन सिद्धांत को इन्होंने अनिष्टों का अनिष्ट भी कहा था। पांचवा हमने लिया है क्वेश्चन सत्य शोधक समाज। स्थापना की बात करेंगे, 24 सितंबर 1873 को इसकी स्थापना हुई। संस्थापक कौन थे? ज्योतिबा फुले थे। थर्ड बिंदु हमने लिया है उद्देश्य। उद्देश्य क्या था? दलितों एवं निम्न जाति के लोग जो थे उनके हितों का संरक्षण करना एवं उनका कल्याण करना। फोर्थ हमने लिया है ज्योतिबा फुले ने अपनी जो पुस्तक थी गुलामगिरी द्वारा इसके विचारों का प्रसार किया।
सिक्स क्वेश्चन हमारा है सेफ्टी वॉल्व सिद्धांत। क्या था यह सिद्धांत? तो कांग्रेस की उत्पत्ति के संबंध में दिया गया था। किसने दिया था? प्रतिपादन लाला लाजपत राय द्वारा किया गया। थर्ड पॉइंट हमने लिया है सिद्धांत क्या था, अर्थात इसका अर्थ क्या था। इसके अनुसार डफरिन के निर्देश पर ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना इस उद्देश्य से की थी कि भारतीय जनता में व्याप्त असंतोष कोई उग्र रूप धारण ना करे, बल्कि कांग्रेस रूपी सुरक्षा वाल्व से बाहर निकल सके। अर्थात कांग्रेस की स्थापना अंग्रेजों द्वारा खुद करवाई गई, किस रूप में करवाई गई? एक सेफ्टी वाल्व की तरह। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वास्को डी गामा। तो भाई साहब ये कौन थे? पुर्तगाली यात्री थे जिसने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। चौदह में केरल के कालीकट बंदरगाह पर यह आए। थर्ड पॉइंट हमने लिया है भारत में यह कुल तीन बार आए थे। देखिए यह जो है हमारे थ्री मार्कर, यह ना केवल आपकी मुख्य परीक्षा को महत्वपूर्ण या मजबूत करेंगे, बल्कि ऐसे फैक्ट भी आपको यहाँ मिलेंगे जो कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जाने की संभावनाएं बनी रहती हैं। फोर्थ पॉइंट हमने यहाँ लिया है केरल के शासक जम्मूरिन ने इसका स्वागत किया था। इस तरह हमने चार बिंदु इसमें लिए। देखिए हमने अधिकतर कोशिश की है कि आपको वह महत्वपूर्ण बिंदु तीन से चार बिंदु यहाँ मिल जाएं, ताकि यदि यह क्वेश्चन आपका कोई आता है तो आपको तीन में से तीन नंबर मिल जाएं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आनंद मठ। अठारह सौ बयासी में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा रचित राजनीतिक उपन्यास यह था। देखिए एक ही लाइन में हमने तीन बिंदु यहाँ या तीन फैक्ट कवर किए हैं। पहला, कब लिखा गया था? अठारह सौ बयासी में। किसने लिखा था? चंद बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा, और यह एक राजनीतिक उपन्यास था। दूसरा बिंदु हमने लिया है इसकी भाषा बांग्ला थी। थर्ड बिंदु है इसमें सन्यासी विद्रोह का वर्णन भी मिलता है। और लास्ट हमने बिंदु लिया है कि भारतीय राष्ट्रीय गीत जो हमारा है वंदे मातरम, इसी से लिया गया है, जो कि राष्ट्रीय आंदोलन में प्रमुख प्रेरणा स्रोत था। अर्थात राष्ट्रीय आंदोलन के द्वारा के दौरान वंदे मातरम गीत को बहुत अधिक गाया जाता था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तिनकठिया पद्धति। तो भैया यह क्या थी? बिहार के चंपारण जिले में नील की खेती से संबंधित थी। दूसरा बिंदु हमने लिया है आशय क्या था इसका? तो यूरोपीय बागान मालिकों व कृषकों के मध्य एक कॉन्ट्रैक्ट होता था जिसमें किसानों को अपनी भूमि के तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करना अनिवार्य था। तिनकटिया पद्धति में एक कॉन्ट्रैक्ट होता था किस किस के मध्य? किसान व बागान मालिकों, अर्थात नील के जो बागान थे उनके मालिक जो थे उनके मध्य व किसानों के मध्य एक कॉन्ट्रैक्ट होता था जिसमें किसानों को तीन बटे बीस भूमि पर अपनी भूमि पर नील की खेती करना अनिवार्य होता था। इस पद्धति में यूरोपीय किसानों को अग्रिम धनराशि प्रदान कर देते थे। और फोर्थ है, इसी के विरोध में 1917 में गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह किया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सुनहरा फरमान। देखिए कई क्वेश्चन ऐसे भी आपको मिलेंगे जिनके आंसर पॉइंट में लिखना नहीं हो पाएगा, इसलिए हमने इसका पैराग्राफ में इस आंसर को लिखा है। 1632 में अंग्रेजों ने गोलकुंडा के शासक अब्दुल्ला कुतुब शाह से 500 पाउंड वार्षिक कर देने के बदले गोलकुंडा के सभी बंदरगाहों से मुक्त व्यापार करने का अधिकार प्राप्त किया, जिसे सुनहरा फरमान के नाम से जाना जाता है। यह हमारा क्वेश्चन हुआ। इसमें भी हमने तीन से चार पॉइंट या फैक्ट कवर किए हैं, लेकिन इसको पॉइंट वाइज लिखना आसान नहीं था, इसलिए हमने पैराग्राफ में राइटिंग कर दी। इलेवेंथ क्वेश्चन हमारा है मंदसौर की संधि। देखिए यह एमपी के लिए अधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए हमने इसे लिया है। कब हुई थी यह संधि? 6 जनवरी 1818 को हुई। किसके मध्य हुई? मल्हार राव होलकर एवं अंग्रेजों के मध्य हुई। थर्ड पॉइंट लिया है महिदपुर युद्ध के पश्चात हुई थी। महिदपुर युद्ध हुआ था, उसके पश्चात या उसके परिणाम स्वरूप यह संधि हुई। लास्ट प्रावधान क्या था? तो यह एक सहायक संधि ही थी जिसमें राजकीय खर्च पर राज्य में अंग्रेजी सेना रखने की अनुमति मिली। अर्थात मंदसौर राज्य में या होलकर राज्य में अब अंग्रेजी सेना होलकर राज्य के खर्च पर रखी जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था घेरे की नीति। प्रतिपादन वारेन हेस्टिंग द्वारा किया गया था इसका 1773 में। सेकंड बिंदु है उद्देश्य क्या था? तो बफर स्टेट बनाकर कंपनी की सीमा की सुरक्षा करना। बफर स्टेट क्या होता है? तो ऐसा स्टेट जो दो अगल बगल के राज्यों को जोड़ने का कार्य करे। साक्षात्कार अर्थात इसका हमें सर्वप्रथम कहाँ देखने को यह नीति मिलती है? तो मराठा एवं मैसूर युद्धों के मध्य हमें यह नीति देखने को मिलती है। प्रावधान क्या था इसमें? तो अंग्रेजी सैन्य खर्च राज्य वहन करेगा, अर्थात राज्य में अंग्रेजी सेना रखी जाती थी, उसका खर्च जो होगा वो राज्य वहन करेगा। साथ ही यह सेना उस राज्य की वह आक्रमण पर रक्षा करती थी। लास्ट हमने बिंदु लिया है कि वेलेजली की जो सहायक संधि थी इसी का विस्तार थी, अर्थात घेरे की नीति का अगला चरण वेलेजली की सहायक संधि थी। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन हमारा है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। देखिए यह पहले भी MPPSC में थ्री मार्क में पूछा जा चुका है। यह ब्रह्म समाज के सदस्य थे। दूसरा बिंदु हमने लिया है स्त्री शिक्षा हेतु इन्होंने 35 स्कूलों की स्थापना भी की थी। थर्ड बिंदु लिया है इनके अथक प्रयासों से विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 पारित हुआ। विधवा पुनर्विवाह जो अधिनियम था इन्हीं के प्रयासों से पारित किया गया था। लास्ट पॉइंट हमने लिया है इनकी पुस्तक का नाम मैरिज ऑफ हिंदू विडोज, यह इनकी पुस्तक थी। फोर्टीन चौदहवा क्वेश्चन हमने लिया है शिक्षा का निस्यंदन सिद्धांत क्या था? तो इसके प्रतिपादन की बात करें लॉर्ड मैकाले द्वारा किया गया। कब किया गया? 1834 में। तात्पर्य क्या था इस सिद्धांत से? तो शिक्षा सम, मैकाले जी कहते थे कि शिक्षा समाज के उच्च वर्ग को दी जाए, निम्न वर्ग तक यह स्वतः ही छन छन कर अर्थात रिस रिस कर पहुंच जाएगी। यह शिक्षा का निस्यंदन सिद्धांत था। इसका परिणाम क्या हुआ इस सिद्धांत का? तो यह नीति असफल हुई, अर्थात जो मैकाले ने ऐसा कहा था वैसा नहीं हुआ। लास्ट हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है लैंड होल्डर सोसाइटी। सर्वप्रथम हम इसकी देखेंगे स्थापना 1838 में कोलकाता में की गई। सेकंड पॉइंट हम देखेंगे इसके संस्थापक, तो द्वारका नाथ टैगोर इसके संस्थापक थे।
अन्य सदस्य हम देखेंगे राधाकांत देव, प्रसन्न कुमार ठाकुर, दो अन्य सदस्य हमने यहाँ देखे। लास्ट बिंदु हम देखेंगे उद्देश्य क्या था इसका, तो जमींदारों के हितों की सुरक्षा करना। लैंड होल्डर अर्थात जो भूमि छीनी जा रही थी उसके विरोध के लिए, जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए इस सोसाइटी का गठन द्वारकानाथ टैगोर द्वारा किया गया था। इस तरह हमने इस वीडियो में पंद्रह क्वेश्चन कवर किए। आगे भी यह सीरीज निरंतर कंटिन्यू रखेगी, रखी जाएगी। साथ ही इसी तरह हम अन्य सब्जेक्ट के भी थ्री मार्कर क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि भविष्य में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय हिंद, धन्यवाद। साला मर गए रे।
Like a Hellcat.